अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका टीचर अजीज़ुर रहमान और आप देख रहे हैं गेट्स कंप्यूटर एकेडमी का official YouTube channel getsonline. जी तो स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंदर बेसिकली तीन मेजर प्रोग्राम्स होते हैं जिनको हम मोस्टली यूज़ करते हैं किसी भी ऑफिस के अंदर। इनमें से सबसे पहले Microsoft Word, फिर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और फिर माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट। तो हमारा ये कोर्स माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के नाम से है, इसमें हम इन तीन प्रोग्राम्स को डिस्कस करेंगे। अभी तक की हमारी जो बेसिक की वीडियोस थी वो यकीनन आप लोगों ने बहुत इंजॉय की होंगी और आपको बहुत कुछ बेसिक की चीज़ें सीखने का मौका मिला होगा। आज हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में अपने पहला प्रोग्राम Microsoft Word को शुरू करने जा रहे हैं। जी तो दोस्तों, आज हम एडवांस लेवल पे Microsoft Word की एक एक चीज़ को, एक एक स्टेप को थॉरोली पढ़ने की और समझने की कोशिश करेंगे कि जब कभी भी ज़िंदगी में आपको Microsoft Word इस्तेमाल करने की बारी आए, Microsoft Word इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश आए, तो आपको हर हर ऑप्शन के बारे में मुकम्मल मालूमात हो। तो अभी तक आपने नोट किया होगा कि हम जो छोटे छोटे प्रोग्राम्स थे तो उनकी हमने एक कंप्लीट वीडियो बनाई थी कि वो आसानी से एक वीडियो के अंदर हम समझा सकते थे, लेकिन Microsoft Word चूँकि एडवांस प्रोग्राम है उसको एक वीडियो के अंदर समझाना काफ़ी मुश्किल है और आप लोगों को फिर समझ भी नहीं आएगी। तो इसलिए मैंने इसको क्लास बाई क्लास करके डिवाइड किया है मुख्तलिफ छोटी छोटी वीडियोस के अंदर, और हम इसमें टॉपिक बाय टॉपिक के हिसाब से मुख्तलिफ चीज़ें पढ़ते जाएंगे। इसके लिए आपको बिलतरतीब वीडियोस मैं उनके साथ नंबरिंग ऐड कर दूंगा और आपने class one, class two, class three के नाम से वीडियोस आपने बिलतरतीब देखनी है ताकि आपको पूरे का पूरा Microsoft Word प्रॉपरली समझ आ जाए और एक तरतीब के साथ समझ आ जाए। तो आज की हमारी वीडियो जो है वो Microsoft Word के तारुफ के हवाले से, इंट्रोडक्शन के हवाले से, आप इसे Microsoft Word का ओवरव्यू के लें ताकि Microsoft Word को जब आप ऑन करें तो जो सामने आपके सामने ऑप्शंस आते हैं, जो आपके सामने interface आता है, उस interface पे क्या-क्या चीज़ें हैं, कौन-कौन सी चीज़ कहाँ पे मौजूद होती है और हमने कौन-कौन से ऑप्शन कैसे-कैसे इस्तेमाल करने होते हैं, इन सारों के बारे में हम एक ओवरव्यू की क्लास लेते हैं। तो इंट्रोडक्टरी क्लास के लिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। जी तो स्टूडेंट्स, हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और सबसे पहले हम Microsoft Word के शॉर्टकट के ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो आपके सामने Microsoft Word ओपन होके इस तरह का interface आपके सामने आ जाता है। आज की जो कि हमारी क्लास ओवरव्यू के बारे में है तो हम Microsoft Word के इन तमाम हिस्सों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि इनका क्या नाम है और ये कैसे कैसे काम करते हैं और उनका क्या इस्तेमाल होता है। तो सबसे पहले जो ऊपर वाली लाइन होती है इसमें लिखा होता है document one. Document one Microsoft Word, इस लाइन को, ऊपर वाली जो लाइन है इसको हम कहते हैं टाइटल बार। टाइटल बार के अंदर ये डॉक्यूमेंट वन इस वजह से है कि अभी इस फाइल को हमने सेव नहीं किया हुआ तो इसका बाय डिफ़ॉल्ट नाम जो है वो डॉक्यूमेंट वन होता है। आप जैसे जैसे नई फाइल्स बनाते जाएंगे तो ये document two, document three, document four इस तरह से आगे चलता जाएगा और ये हमारे प्रोग्राम का नाम है। जब हम अपनी फाइल को सेव कर लेंगे तो जो नाम हम देंगे वो नाम हमें यहाँ पे नज़र आएगा। टाइप टाइटल, टाइटल बार के एक राइट कॉर्नर पे यहाँ पे आपको तीन बटन मिलते हैं। इस एरिया को हम कहते हैं कंट्रोल बॉक्स। कंट्रोल बॉक्स में ये क्लोज के लिए बटन होता है, ये मैक्सिमाइज और मिनिमाइज नॉर्मली स्क्रीन के लिए होता है और ये मिनिमाइज के लिए जो स्क्रीन को हम नॉर्मली टास्क बार में मिनिमाइज कर देते हैं। टाइटल बार के लेफ्ट साइड पे आपको यहाँ पे ये छोटे छोटे ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, इनको हम कहते हैं quick access bar. Quick access bar को हम यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये कुछ ऑप्शंस यहाँ पे मौजूद होते हैं जिनको हम फ़ौरन से इस्तेमाल कर सकते हैं। इनमें से कोई ऑप्शन आप यहाँ पे रखना चाहते हैं या इसको निकालना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से इसके ऊपर क्लिक करेंगे, वो ऐड हो जाएगा। मसलन मैं यहाँ पे ओपन को रखना चाहता हूँ तो देखिए यहाँ पे ओपन का भी ऑप्शन नज़र आ गया और मैं यहाँ से रीडू को हटाना चाहता हूँ तो रीडू हट गया है। फिर दोबारा से इसको करेंगे तो जो चीज़ आप यहाँ पे रखना चाहते हैं या निकालना चाहते हैं आप क्विक एक्सेस बार में ऐड कर सकते हैं। टाइटल बार के नीचे जो दूसरे नंबर पर लाइन है वो कहलाती है मेन्यू टैब्स। ये जो लाइन है इसमें आपको मुख्तलिफ टैब्स नज़र आ रहे हैं, file tab, home tab, insert tab, page layout, reference, mailing, review और व्यू टैब्स। तो जिस टैब के ऊपर आप क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे टूल रिबन के अंदर ये जो नीचे रिबन आपको नज़र आ रहा है ये बेसिकली टूल रिबन कहलाता है। तो जिस टैब पे क्लिक करते हैं उसके रेलेवेंट जो ऑप्शंस हैं वो आपको टूल टैब में नज़र आ जाते हैं, रिबन के अंदर नज़र आ जाते हैं ये नीचे। इसी के आखिर में यहाँ पे आपको ये ऑप्शन छोटा सा अप एरो नज़र आ रहा है, इसके लिए शॉर्टकट कंट्रोल F1 भी आप प्रेस कर सकते हैं कीबोर्ड से। इस पे क्लिक करने से ये रिबन वक्ती तौर पे हाइड हो जाता है। दोबारा इस पे क्लिक करेंगे तो ये आप इसको शो करवा सकते हैं। तो वक्ती तौर पे इस रिबन को छुपाने या ज़ाहिर करने के लिए आप इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके नीचे आप आ जाते हैं तो ये आपको रूलर नज़र आते हैं। एक रूलर आपको हॉरिजेंटली और दूसरा रूलर आपको लेफ्ट साइड पे वर्टिकली नज़र आता है। आप अगर शीट का देखें तो ये एक पेज की शक्ल में आपको नज़र आती है। जब स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे हमारा रूलर यहाँ पे ये इस एरिया के अंदर ये यहाँ से ग्रे शुरू हो रहा है। तो इसका मतलब है यहाँ पे हमारा एक पेज कंप्लीट हो जाता है। जैसे जैसे लिखते लिखते आप नीचे चले जाते हैं तो आपका पेज जैसे ही ख़त्म होता है आप अगले पेज पे चले जाते हैं और इसी के नीचे हमारा दूसरा पेज बन जाता है। मैं अगर यहाँ पे एंटर प्रेस करता जाऊँ तो जैसे ही हमारा पेज ख़त्म होगा तो देखिए ये बीच में ब्रेक नज़र आ गई है तो हमारा पेज दूसरा शुरू हो गया है। इन दो पेज के दरमियान में यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये वक्ती तौर पे डबल क्लिक करने से ये दोनों इस तरह से मर्ज हो जाते हैं, मिल जाते हैं, लेकिन बेसिकली ये दो पेजेस हैं। फिर इसके दरमियान में यहाँ पे क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने से ये दोनों अलहदा अलहदा हो जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको पेज की नीचे जो हमारी बार होती है इसको हम कहते हैं स्टेटस बार, नीचे वाली जो बार। इस बार में आपको सबसे पहले ये पेजेस के नज़र आ रहे हैं कि आपके कितने पेजेस हैं, पेज वन ऑफ टू, यानी इस वक्त जो आपका कर्सर है ये पेज नंबर वन के ऊपर पड़ा हुआ है, जबकि आपके टोटल पेजेस जो हैं वो इस वक्त दो हैं। आप जैसे ही पेज नंबर टू पे आते हैं तो आप देखिए यहाँ पे पेज टू ऑफ टू हो गया है। इसका मतलब है अब आपका कर्सर पेज नंबर टू पे पड़ा हुआ है और आपके टोटल दो पेजेस हैं। इस तरह से जितने भी पेजेस आप बनाते जाएंगे नीचे इसी के नीचे पेजेस बनते जाएंगे। हॉरिजेंटल जो रूलर है आपका, इसका ये है कि आप देख लें यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाइट कहलाता है। तो इसका मतलब ये है कि आप की जो लाइन है वो यहाँ से लिखते लिखते जैसे ही आप यहाँ पे एंड पे पहुँचेंगे तो ऑटोमेटिकली लाइन ब्रेक हो जाएगी और अगली लाइन शुरू हो जाएगी। यानी इससे आगे आप नहीं लिख सकते, इससे पीछे आप नहीं लिख सकते। ये एक तरह से समझ लें हाशिया होता है जो आपको रिस्ट्रिक्ट करता है कि आपने सिर्फ इस एरिया के अंदर ही लिखना है। तो पेज के ऊपर आप कर्सर का इस्तेमाल करते हुए लिखते हैं। लिखने के लिए आपको बाकी वीडियोस भी मिल जाएंगी इसी चैनल के ऊपर, तो आप उनको रेफ़र कर सकते हैं कि आपने टाइपिंग कैसे करनी है। बाकी वर्ड के बारे में जब हम सीखना शुरू करेंगे तो मैं आपको सारी चीज़ें साथ साथ सिखाता जाऊंगा। ये है हमारी स्क्रॉल बार जो पेज को ऊपर नीचे करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। जितने भी पेजेस होंगे यहाँ पे आपको छोटी सी टूल टिप भी साइड पे नज़र आ रही है कि आप पेज नंबर वन पे हैं, इस वक्त आप पेज नंबर टू पे हैं। तो स्क्रॉल बार पेज को ऊपर नीचे करने के लिए इस्तेमाल, जितने भी पेजेस होंगे आप सारे पेजेस यहाँ से देख सकेंगे। इसी स्क्रॉल बार के ऊपर आपको यहाँ पे दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। ये होता है व्यू रूलर, आप रूलर को छुपाना चाहते हैं तो रूलर हाइड हो गए, दोबारा क्लिक करेंगे तो रूलर शो हो जाएंगे। और इसके नीचे है ये पेनिंग टूल, इसको कहते हैं पेनिंग हैंड भी कहते हैं। इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे तो ये माउस की जो पोजीशन है वो हाथ की तरह बन जाती है। इसका मतलब ये है कि आप क्लिक को दबा के रखेंगे और पेज को आप इस तरह से पकड़ के भी स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं। तो ये भी एक आसान टूल है, आप किसी वक्त भी कीबोर्ड से एस्केप दबाएंगे तो ये टूल हट जाता है। इसके अलावा आप स्क्रॉल बार की मदद से भी इनको बैक वक्त ऊपर नीचे कर सकते हैं। स्टेटस बार के अंदर आपको पहले नंबर पे तो पेजेस की तादाद नज़र आती है, दूसरे नंबर पे आपको वर्ड काउंट मिलता है। यानी इस Microsoft Word के अंदर ये भी एक खूबी है कि ये हमारे अल्फाज को काउंट करता जाता है। तो जितने अल्फाज भी आप यहाँ पे लिखेंगे आपको यहाँ पे उन वर्ड्स की तादाद मिलती जाएगी कि आपकी शीट के ऊपर इतने वर्ड्स हो चुके हैं। इसके अलावा यहाँ से हम एरर्स को चेक करते हैं, यानी हम स्पेलिंग ग्रामर को चेक करते हैं। तो इन दो के लिए अलग से वीडियो मैं रिकॉर्ड करूंगा इंशाल्लाह, आपको डिटेल से समझाऊंगा कि हम Microsoft Word के अंदर स्पेलिंग ग्रामर को किस तरह से ठीक कर सकते हैं और हमारा डॉक्यूमेंट किस तरह से एरर फ्री हो सकता है। इसके अलावा यहाँ से हम लैंग्वेज सेट करते हैं। डिफ़ॉल्ट के तौर पर यहाँ पे इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स इस्तेमाल की जाती है। इसी स्टेटस बार में आप यहाँ पे आ जाते हैं तो ये आपको डॉक्यूमेंट का व्यू मिलता है, ये व्यू पेन है। यहाँ पे आप जो नॉर्मली आप पेज का व्यू इस्तेमाल करते हैं वो होता है प्रिंट लेआउट। आप यहाँ से फुल स्क्रीन व्यू भी कर सकते हैं, इसको यहाँ से क्लोज कर देंगे। ये यहाँ से वहाँ से आप वेब लेआउट के तौर पे एक देखिए, आप पोजीशन हमारे पेज की जो है वो वेब की सूरत पे नज़र आ रही है। यहाँ से आउटलाइन व्यू करके देख सकते हैं और यहाँ से ड्राफ्ट व्यू कर से करके देख सकते हैं। तो नॉर्मली जिस तरह से मैंने आपको बताया कि हम प्रिंट लेआउट इस्तेमाल करते हैं, जो आपकी जो रियल पेज की शक्ल होती है Microsoft Word के अंदर, चूँकि हमने डॉक्यूमेंट्स तैयार करने होते हैं तो उसको हम इस तरह से रखते हैं ताकि हमें समझने में आसानी लगे कि कितने पेजेस हम बना चुके हैं। तो ये पेज को मुख्तलिफ अंदाज से व्यू करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। और आखिरी जो ऑप्शन यहाँ पे मौजूद है ये होता है जूम करने के लिए। जो कुछ भी आप स्क्रीन के ऊपर लिखते हैं उसको पूरी शीट को ये बड़ा करके दिखा देता है जूम। ये साइज़ बड़ा नहीं कर रहा, बल्कि देखिए साइज़ आपको वही नज़र आ रहा है रूलर के अंदर भी, ये सिर्फ 160% आपको मिल रहा है। इसके ऊपर क्लिक करने से भी आप जूम की पोजीशन को सेट कर सकते हैं। 100 कर देंगे तो ये एक्चुअली 100% जो साइज़ है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये जूम करने के लिए होता है। तो ये था दोस्तों हमारे Microsoft Word का ओवरव्यू। इन तमाम टैब्स को और इन तमाम ऑप्शंस को हम एक एक करके पढ़ेंगे ताकि हमें समझने में आसानी रहे। होप सो आपको Microsoft Word का तारुफ अच्छा लगा होगा। जो कुछ भी आपको लगा अपने रिव्यूज़, अपने कमेंट्स नीचे वीडियो के अंदर दीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हमें समझ आती है कि आपको किस हद तक हमारी जो वीडियोज़ हैं वो पसंद आ रही हैं और कोई जो चीज़ें आपने नई सीखनी हैं वो भी काइंडली मुझे बताइए ताकि उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूँ। Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम।